नवरात्री के 22 नियम नमबर एक नवरात्री में सबसे पहले ब्रहम चर्य का पालन करें नमबर दो नौ दिन सुभर जल्दी उठकर सनान करें और घर मंदिर की अच्छे से साफ सफाय करें नमबर तीन नौ दिनों तक उपवास करें अगर सारे दिन का उपवास नहीं कर सकते तो एक समय भोजन करें नमबर चार दुर्गा देवी के समक्ष अखंड जियोती लगाएं और उसकी पूजा करें नमबर पांच दुर्गा देवी के नौ रूपों की पूजा करें और उसी के अनुसार भोग लगाएं नमबर छे माता को लाल रंग की चुनरी श्रिंगार का सामान और आभोशन भेंट करें नमबर साथ नवरात्री में सात्विक भोजन करें प्यास लहसुन आदी को इन दिनों इस्तिमाल न करें नमबर आठ नवरात्री में नंगे पाव रहना शुभ माना जाता है नमबर नौ पूजा के अंत में दुर्गा सब्तश्ती और दुर्गा चालिसा का पाठ करें नमबर दस कन्या पूजन करें और गरीबों की मदद करें नमबर ग्यारह नवरात्री में बाल, नाखून, दाढ़ी नहीं काटनी चाहिए नमबर बारह नवरात्री में नौ दिन तक चमड़े की चीजों का इस्तिमाल न करें नमबर तेरह कोशिश करें नवरात्री में जमी पर सोय नमबर चौगह साफ सुठरे और धुले हुए वस्त्र पहने नमबर पंदरह नवरात्री में दिन में सोना निशेद होता है, इसलिए दिन में नहीं सोना चाहिए नमबर सोलह व्रत में फलाहार ग्रहन करें एक जगा बैठ कर एक बार ही खाए नमबर सत्रह घर पर प्याज लहसुन नौन वेज कोई चीज न बनाएं नमबर अठारा नवरात्री में तंबाकू पान गुटखा और शराब का सेवन भूल कर भी न करें नमबर उन्नीस नवरात्री में किसी भी महिला और कन्या का भूल से भी अपमान न करें इससे देवी मा नाराज होती हैं नमबर बीस पूजा करते समय बीच में न उठें इससे पूजा अधूरी रह जाती है नमबर इक्कीस नवरात्री में शारेरिक समबंध नहीं बनाने चाहिए नमबर बाईस नवरात्री के नौ दिन मा की पूजा के साथ तन और मनकी शुद्धी के भी होते हैं इसलिए अपना आचर्ण इसी अनुसार रखना चाहिए दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद आपका दिन शुब हो